हेलो एवरीवन, मैं नमित कुमारी आप सबका वेलकम करती हूँ आपके अपने चैनल कॉमर्स Hurricanes पर। बच्चों, आज जो नया टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है Porter and Lawler model of motivation. इस मॉडल में हम ये पढ़ेंगे कि एक इंडिविजुअल क्या सोचता है, अपनी जॉब कैसे परफॉर्म करता है, अपनी परफॉर्मेंस कैसे इंप्रूव करता है, कब करता है, क्यों करता है। और इसमें हम साथ ही साथ ये भी पढ़ेंगे कि कौन से इसके एलिमेंट्स हैं, क्या उनके एजम्पशंस हैं, मेरिट्स क्या हैं और इस मॉडल के डीमेरिट्स क्या हैं। टॉपिक थोड़ा लेंदी है, इसीलिए हम इसे दो पार्ट्स में पढ़ेंगे। आज हम सिंपल इसका मीनिंग, एलिमेंट्स और अजम्पशंस के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत से बच्चों को इसमें कंफ्यूजन रहती है। मीन्स मैंने बहुत बार ये सुना है कि बच्चे कहते हैं इस मॉडल में हमें समझ नहीं आता किस पॉइंट का क्या मीनिंग है, या हम यूजीसी नेट का पेपर भी अगर क्रैक कर रहे हैं तो वहाँ पर भी इसके पॉइंट्स में हमें कंफ्यूजन रहती है। तो बच्चों, मैं आपको गारंटी देती हूँ कि अगर आपने मेरी ये वीडियो एंड तक देख ली ना तो आपको बुक भी उठाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको सब कुछ बिल्कुल क्लियरली समझ आ जाएगा। जी हाँ, एक ही बार में क्लियरली समझ आएगा, इसलिए कुछ भी स्किप नहीं करना है, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। एंड तक ज़रूर देखना है और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा वीडियो कैसी लगी। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। अब बात कर लेते हैं हमारे इस मॉडल की। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए। ये मॉडल जो था Lehman Porter and Edward Lawler ने डेवलप किया था। ये दो लोग थे जिन्होंने मिलकर समझा कि एक इंडिविजुअल का motivation लेवल कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, क्योंकि इनका ये मानना था कि इंडिविजुअल रैशनल होता है, वो सोच समझ के काम करता है। अगर वो उसकी इच्छा है काम अच्छा करने की तभी वो अच्छा काम करेगा, नहीं तो नहीं करेगा। ठीक है, अब ये क्या कहते हैं कि ये जो मॉडल है ये व्रूम की एक्सपेक्टेंसी थ्योरी का एक्सटेंशन है। Vroom Expectancy Theory क्या है और ये कैसे वर्क करती है, इस पर भी मैंने वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है और आई होप आपने वो देखी है। अगर नहीं देखी है तो बेटा उसको ज़रूर देखिए, क्योंकि जब तक आपको Vroom Expectancy Theory क्लियर नहीं समझ आएगी तब तक आप ये कॉन्सेप्ट क्लियरली समझ नहीं पाएंगे। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए, ये जो मॉडल है ये प्रैक्टिकली अप्लाइड होता है, मतलब रियल लाइफ सिचुएशंस में ये मॉडल अप्लाई किया जाता है। और ये क्या एक्सप्लेन करता है, relationship between job attitude and job performance. यानी कि ये बताता है कि एक पर्सन का अपने जॉब के प्रति जो एटीट्यूड होता है उससे उसकी परफॉर्मेंस पर इफेक्ट पड़ता है। मीन्स अगर हम अपनी जॉब से खुश हैं, हमारा अपनी जॉब के प्रति पॉजिटिव एटीट्यूड है तो हमारी परफॉर्मेंस बढ़ेगी। अगर हम अपनी जॉब से खुश नहीं हैं, हमारा नेगेटिव एटीट्यूड है तो हमारी परफॉर्मेंस भी धीरे-धीरे कम होती जाएगी।
इन्होंने इस मॉडल को समझाने के लिए पहले कुछ चीज़ों का अज्यूम कर लिया। मीन्स इन्होंने मान लिया कि सभी इंडिविजुअल्स में ये चीज़ें होती हैं और वो अजम्पशंस क्या हैं ज़रा देखते हैं। First assumption, individual behaviour is determined by combination of individual and external factors. इनका ये मानना था कि एक इंडिविजुअल का जो बिहेवियर होता है वो दो तरह के फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, internal factors, sorry individual factors and external. Individual factor मतलब कि एक इंडिविजुअल की एजुकेशन लेवल कैसा है, नॉलेज, स्किल, बैकग्राउंड कैसी है। और एक्सटर्नल फैक्टर मीन्स कि जिस कंपनी में वो काम कर रहा है वहाँ का ऑर्गेनाइजेशन पॉलिसी कैसी है, स्ट्रक्चर कैसा है, कलीग्स कैसे हैं, वर्किंग एनवायरनमेंट कैसा है। ये सारी चीज़ें मिलकर ही एक इंडिविजुअल का बिहेवियर बनाती हैं। Next, individual is rational human being. इनका ये कहना था कि हर इंडिविजुअल जो है वो रैशनल होता है। रैशनल मतलब सोच समझकर डिसीजन लेने वाला। ये पर्सन कभी भी इमोशनल फूल नहीं होता, इमोशंस में बहकर ये डिसीजन नहीं लेता। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। इनका क्या मानना है कि कोई भी सिचुएशन होगी ना तो पर्सन पहले सोचेगा, समझेगा, उसका नतीजा क्या हो सकता है ये डिटरमाइन करेगा और उसके बाद ही बिहेव करेगा। जैसे कि अगर बॉस अपने सबॉर्डिनेट को बोलता है कि तुम्हें ओवरटाइम करना ही पड़ेगा, ठीक है, और वो बात बात पर उसके काम में गलतियां निकालता है, उसको डांटता है, उसको परेशान करता है, तो अब ऐसी कंडीशन में सबॉर्डिनेट के पास दो ही रास्ते हैं। या तो वो अपने एम्प्लॉय, बॉस के साथ लड़ाई झगड़ा कर ले, ठीक है, उसके साथ खूब गाली गलौज कर दे जॉब, और दूसरा ऑप्शन क्या है कि वो सोच समझ के प्यार से इंटेलिजेंट तरीके से अपनी बात अपने बॉस के आगे रखे कि मैं ओवर टाइम नहीं कर सकता हूँ, या जो भी उसको प्रॉब्लम है वो उसके साथ शेयर कर सकता है। अब एक रैशनल पर्सन क्या करेगा, पहले वो दोनों कंडीशंस को सोचेगा कि भाई अगर मैंने ऐसा किया तो रिजल्ट क्या होगा, वैसा किया तो क्या रिजल्ट होगा, अगर लड़ाई झगड़ा करोगे तो क्या होगा, भाई कंपनी से निकाल दे जाओगे, है ना। तो वो तो ऐसा नहीं चाहता, तो सही तरीका क्या है, वो डिसीजन लेगा कि शांति से अपने बॉस के साथ बात करनी चाहिए। तो इंडिविजुअल जो है वो रैशनल होता है। नेक्स्ट है on the basis of expectation individual decide between alternate behaviour, यानी हर इंडिविजुअल का फ्यूचर को लेकर कुछ ना कुछ एक्सपेक्टेशंस होती हैं। अगर उसे लग रहा है कि फ्यूचर में उसकी एक्सपेक्टेशन पूरी हो सकती हैं तभी वो अपनी परफॉर्मेंस बढ़ाएगा। अगर उसे लग रहा है कि परफॉर्मेंस मैं जितनी मर्जी बढ़ा लूँ बट मेरी एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो सकती, तो वो परफॉर्मेंस नहीं करेगा। एग्जाम्पल, अगर एक पर्सन है जो कि प्रमोशन चाहता है, लेकिन कंपनी की पॉलिसी ये है कि हम सीनियर पर्सन को ही प्रमोट करेंगे, तो इस कंडीशन में क्या होगा कि एक पर्सन जो जूनियर पोस्ट पर है और जो जूनियर है वो कभी भी अपनी परफॉर्मेंस इंप्रूव नहीं करेगा, क्योंकि उसको पता है वो कितना भी अच्छा काम कर ले भाई प्रमोशन तो सीनियर को ही मिलनी है, ठीक है। तो जब तक आपको अपनी एक्सपेक्टेशन पूरी होती नजर नहीं आएंगी आप परफॉर्म नहीं करेंगे। Next, Individuals have different need, desire, goal. हर इंडिविजुअल की अपनी अलग डिज़ायर होती है, इच्छा, ठीक है, अलग ज़रूरतें होती हैं और अपने अपने अलग गोल्स होते हैं और उसके अकॉर्डिंग ही पर्सन बिहेव करता है। जैसे कि अगर एक इंडिविजुअल कंपनी में जॉब करने आया, अभी वो छोटी पोस्ट पर काम कर रहा है, मगर उसका गोल है, उसकी डिज़ायर है कि वो उसी कंपनी में मैनेजर बन जाए या जनरल मैनेजर या सीईओ बन जाए, तो ऑब्वियसली उस गोल को हासिल करने के लिए वो अपनी परफॉर्मेंस बढ़ाएगा, हार्डवर्क करेगा, ठीक है। लेकिन अगर इस एक एम्प्लॉय ऐसा है जो एक जॉब पर आ गया और वो उससे सेटिस्फाई है और वो फालतू का काम नहीं करेगा फिर, क्योंकि उसको प्रमोशन नहीं चाहिए, ठीक है, तो उसका कोई गोल ही नहीं है, तो इसीलिए उसकी परफॉर्मेंस भी नहीं बढ़ेगी, उसका बिहेवियर भी नहीं, बिहेवियर वैसा ही रहेगा। क्लियर हो गई बात यहाँ तक? अजम्पशंस क्लियर हैं एग्जाम्पल्स के साथ। देखिए बच्चों, इतना डिटेल में आपको शायद ही किसी बुक में मिले, मैं इसीलिए आपको कह रही थी कि वीडियोस ध्यान से ज़रूर सुनिएगा क्योंकि आपको बहुत हेल्प होने वाली है इस मॉडल को समझने में। नेक्स्ट है elements ऑफ दिस मॉडल। इस मॉडल के क्या एलिमेंट्स हैं? एलिमेंट्स को समझने के लिए आपको एक डायग्राम देखना होगा जो आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा है। ये है पोर्टर का मॉडल। इस मॉडल में उन्होंने सिक्स एलिमेंट्स की बात की है। इन्होंने बताया है कि एक इंडिविजुअल परफॉर्मेंस इंप्रूव करने के लिए कैसे काम करता है। तो सबसे पहला जो हमारा पॉइंट इसमें आता है वो है वैल्यू ऑफ रिवॉर्ड, यानी कि कोई भी पर्सन काम तभी करेगा जब उसको रिवॉर्ड से अट्रैक्शन होगा। मतलब एक पर्सन सबसे पहले ये जानना चाहेगा कि परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने से क्या रिवॉर्ड मिलने वाला है, यानी कि क्या इनाम मिलने वाला है। अगर वो रिवॉर्ड एम्प्लॉय को पसंद आ रहा है तभी वो परफॉर्मेंस बढ़ाएगा, मेहनत करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। ठीक है, जैसे कि एक एग्जाम्पल लेते हैं। सपोज करते हैं कंपनी में अनाउंसमेंट हुई है कि ये टारगेट जो सबसे पहले पूरा करके दिखाएगा उस पर्सन को कंपनी की तरफ से गोवा में फ्री ट्रिप मिलेगा, ठीक है, फाइव डेज का ट्रिप। अब ये रिवॉर्ड एम्प्लॉय ने देख लिया, उसको वो रिवॉर्ड पसंद आ रहा है, अब उसको हासिल करने के लिए वो काम करेगा। तो सबसे पहले उसने क्या किया, देखा कि वैल्यू ऑफ रिवॉर्ड क्या है, कि जो रिवॉर्ड मिलने वाला है वो मुझे पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है। नेक्स्ट, एफर्ट। एफर्ट का मतलब होता है किसी काम को करने के लिए आपने कितनी एनर्जी लगाई है, आप किसी काम को कितनी कोशिश से कर रहे हैं, कितने हार्डवर्क से कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आपको लग रहा है कि आप रिवॉर्ड हासिल करना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप ज़्यादा एनर्जी, हार्डवर्क और एफर्ट के साथ काम करोगे। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि ये चीज़ मेरे लिए ज़्यादा मायने नहीं रखती तो आप एफर्ट नहीं करेंगे। ठीक है, इसको भी एक एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज करते हैं आपको कोई पर्सन बहुत पसंद है, आप उसे लाइक करते हो और आप उसे प्रपोज करने जाते हो, मगर वो मना कर देता है, तो आप क्या करेंगे? अगर तो वो आपके लिए टाइम पास था तो आप उसे छोड़ देंगे और किसी और की तरफ चल पड़ेंगे। लेकिन अगर आप उस पर्सन के लिए सीरियस हैं तो आप पूरी मेहनत से कोशिश करते रहेंगे, अपना पूरा एफर्ट डाल देंगे उस पर्सन को मनाने के लिए। वही चीज़ है कंपनी के साथ भी। आप कहेंगे मैम क्या बातें पढ़ा रहे हैं, तो ये जस्ट एक फन वे में आपको एग्जाम्पल समझाया। कंपनी में कैसा होता है ये कि अगर आप प्रमोशन हासिल करना चाहते हो तो उस प्रमोशन के लिए आप जी जान से मेहनत करोगे, पूरा एफर्ट लगा दोगे। लेकिन अगर जैसा मैंने एग्जाम्पल दिया था सीनियरिटी के बेसिस पर प्रमोशन हो रही है, तो भैया मेहनत करने की ज़रूरत ही क्या है, जो सीनियर है वही प्रमोट होगा ना, हमें तो प्रमोशन मिलनी नहीं है तो हम क्यों मेहनत करें, हम एफर्ट नहीं डालेंगे। क्लियर हो गई बात? चलिए अब नेक्स्ट एलिमेंट की तरफ मूव ऑन करते हैं। नेक्स्ट स्टेप हमारा आता है perceived effort reward probability. Probability का मतलब होता है फ्यूचर में किसी चीज़ के होने के चांसेस हैं या नहीं, हम अंदाज़ा लगाते हैं कि ये चीज़ हो सकती है या नहीं। अब एम्प्लॉय ये तो समझ गया कि उसे क्या रिवॉर्ड मिलने वाला है अगर वो परफॉर्मेंस बढ़ाए, और साथ ही साथ वो ये भी समझ गया कि उसको एफर्ट लगाना है या नहीं। अब वो ये चीज़ देखेगा कि अगर मैं एफर्ट लगाता हूँ और परफॉर्मेंस इंप्रूव करता हूँ तो क्या फ्यूचर में मेरे चांसेस हैं कि ये रिवॉर्ड मुझे मिले। अगर उसे लग रहा है कि फ्यूचर में रिवॉर्ड उसे मिल सकता है तभी वो परफॉर्मेंस करेगा। अगर उसे लग रहा है कि रिवॉर्ड उसे नहीं मिल सकता तो वो परफॉर्मेंस नहीं करेगा। इसको हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं कि सपोज करते हैं मिस्टर रमन है जिसे अपने, अ, एक एम्प्लॉय है कंपनी में, उन्हें अपने लीडर से पता चलता है कि कंपनी की ऐसी पॉलिसी है कि जो पर्सन लगातार थ्री इयर्स तक बेस्ट एम्प्लॉय ऑफ ईयर का अवार्ड लेता है उसे प्रमोशन मिलती है। अब रमन ये बात सुनकर बहुत खुश हो गया क्योंकि रमन ऑलरेडी पिछले दो सालों से बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड लेता आ रहा है। अब उसके पास चांसेस हैं कि अगर वो तीसरी बार भी बेस्ट एम्प्लॉय ऑफ ईयर का अवार्ड ले ले तो उसे प्रमोशन मिल सकती है। अब उसे नज़र आ रहा है ना, परसीव्ड मीन्स हम देख सकते हैं कि फ्यूचर में हमारे रिवॉर्ड पाने के चांसेस बन रहे हैं, तो उस रिवॉर्ड को पाने के लिए वो मेहनत करेगा, परफॉर्मेंस इंप्रूव करेगा ताकि उसको थर्ड टाइम भी वो अवार्ड मिले। और एक उसी की जगह कोई और पर्सन है जिसने आज तक बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड लिया ही नहीं, तो ये पॉलिसी उसके लिए तो वेस्ट है क्योंकि उसके पास तीन साल लगातार क्या एक साल का भी बेस्ट एम्प्लॉय का अवार्ड नहीं है, तो उसके तो चांसेस है ही नहीं प्रमोशन के, है ना, तो वो एफर्ट नहीं लगाएगा। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर है। अब आप डायग्राम में देख सकते हैं कि फर्स्ट, सेकंड और थर्ड स्टेप करने के बाद फोर्थ जो बीच में दिखाया दे रहा है वो है परफॉर्मेंस, यानी अब पर्सन परफॉर्मेंस अचीव करेगा, काम को परफॉर्म करेगा। लेकिन ऐसा ही नहीं है कि बस हमने माइंड बना लिया कि काम करना है और हम करने बैठ जाएंगे। काम करने से पहले हमें दो चीज़ों की तरफ फोकस करना है, वो है ability and trait and second role perception.
यानी कि एक पर्सन जानना चाहेगा कि वो काम करने के काबिल है भी कि नहीं, उसके पास काम को परफॉर्म करने के लिए जो नॉलेज चाहिए, स्किल, ट्रेनिंग चाहिए, वो है या नहीं। ठीक है, साथ ही साथ वो ये भी देखेगा कि उसका ट्रेट कैसा है, मीन्स उसकी पर्सनैलिटी कैसी है, क्या वो हार्ड वर्क को करने के लायक है, कहीं ऐसा तो नहीं कि अगर वो काम नहीं कर पाया तो वो डिप्रेशन में चला जाएगा या जल्दी हार मान जाएगा, उसमें बर्दाश्त करने की शक्ति है या नहीं, उसका ट्रेट कैसा है वो वो भी समझेगा। और अगर उसे लग रहा है कि वो काम में फिट हो सकता है, मीन्स उसके पास नॉलेज, स्किल, एक्सपीरियंस है और वो काम करने के काबिल है, तभी वो परफॉर्मेंस को परफॉर्म, अ, करेगा। ठीक है, इसको भी एक रियल लाइफ के एग्जाम्पल से समझते हैं। खतरों के खिलाड़ी तो आप सभी ने देखा होगा, है ना, जो सीरियल आता है उसमें देखिए सभी पार्टिसिपेंट्स आते हैं और सबका मोटिव क्या होता है कि हमें रिवॉर्ड मिले, यानी हम विनर बने। लेकिन उनमें से सिर्फ एक ही होता है जो जीत पाता है, क्योंकि उसके अंदर जो स्किल चाहिए, टैलेंट चाहिए वो है, साथ ही साथ उसकी ऐसी भी पर्सनैलिटी है कि वो हर तरह की कंडीशन झेल सकता है, किसी चीज़ से वो हार नहीं मानता, जीतने की लालसा उसमें है, वो सबसे ज़्यादा एफर्ट डालता है। तो हमें पहले ये चेक करना होगा कि हम उस काम को करने के काबिल है या नहीं, और अगर हमें लगता है कि हम उसे करने के काबिल हैं तभी हम परफॉर्म करेंगे। ठीक है जी, यहाँ तक बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट आता है रिवॉर्ड्स। आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए इसका। रिवॉर्ड्स, अब क्या हुआ, आपने काम कर लिया, अब बारी आती है रिवॉर्ड मिलने की। ठीक है जी, आपने परफॉर्म किया, आपको रिवॉर्ड मिल गया। रिवॉर्ड हमें दो तरीके से मिलता है, intrinsic and extrinsic. Intrinsic reward वो होता है जो हमें अंदर से खुशी देता है। ठीक है, इसमें हमें कोई पैसा या प्रमोशन कुछ नहीं मिल रहा, हमें मानसिक सुकून मिल रहा है, मेंटल सेटिस्फेक्शन है, हमारा दिल खुश है, उसे हम इंट्रिंसिक बोलते हैं। और एक्सट्रिंसिक होता है जो बाहर से हमें कुछ एक्स्ट्रा चीज़ मिल रही है, like bonus, commission, money, promotion, recognition, इस तरह की चीज़ें जो मिलने से हमें खुशी हो रही है। ठीक है, लास्ट स्टेप आता है सेटिस्फेक्शन का। ठीक है जी, आपको रिवॉर्ड भी मिल गया, अब आप ये सोचेंगे, यानी कि एक इंडिविजुअल ये सोचेगा कि मैं सेटिस्फाई हूँ या नहीं, मैंने जो सोचा था वो मैंने पाया या नहीं। अब सेटिस्फेक्शन लेवल चेक करने का क्या तरीका है? देखिए, जब इंसान ने रिवॉर्ड के बारे में जाना था, एकदम स्टार्टिंग में याद करिए, हमने पढ़ा था वैल्यू ऑफ रिवॉर्ड। अब उसने रिवॉर्ड के बारे में सोचा, फिर उसने एफर्ट लगाया, परेश परफॉर्म करके रिवॉर्ड ले भी लिया। अब उसने जो रिवॉर्ड सोचा था, अगर वही रिवॉर्ड उसको मिल जाता है या उससे ज़्यादा कुछ उसको मिल जाता है, तब वो सेटिस्फाई होगा। अगर जो एक्चुअल में रिवॉर्ड उसको मिला है वो रिवॉर्ड उसके सोचे हुए रिवॉर्ड से कम होगा तो वो सेटिस्फाई नहीं होगा, उसको परेशानी होगी, उसे दुख होगा कि यार इतनी मेहनत करने के बाद भी मुझे वो नहीं मिला जो मुझे चाहिए था। जैसे कि एक एम्प्लॉय को लग रहा था कि वो अगर अच्छा काम करेगा तो उसको प्रमोट करके, अ, सीईओ बना दिया जाएगा, लेकिन उसे बनाया जाता है मैनेजर। ठीक है जी, अब होता क्या है कि उसकी प्रमोशन हुई है, रिवॉर्ड तो उसे मिला है, लेकिन ये रिवॉर्ड उसकी सोची हुई चीज़ से कम है, तो इसीलिए उसको खुशी नहीं होगी, वो सेटिस्फाई नहीं होगा। ठीक है, एक और अभी पढ़ाते पढ़ाते पॉइंट मेरे माइंड में आया, I think आप सभी ने मूवी देखी होगी ऐतराज, अक्षय कुमार की, ठीक है। अक्षय कुमार को जब प्रमोशन मिलने वाली थी तो वो एक्सपेक्ट कर रहा था मैनेजर, जनरल मैनेजर की पोस्ट के लिए, लेकिन जब मीटिंग हुई तो वहाँ प्रियंका चोपड़ा ने उसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का हिस्सा बना दिया, यानी कि जो उसने सोचा था उससे ज़्यादा उसे मिल गया तो वो सेटिस्फाई है, वो खुश है, ठीक है। या जो हमने सोचा उतना मिल जाए तो हम खुश होते हैं। क्लियर हो गई बात? यही चीज़ यहाँ लिखी हुई है कि अगर आपका एक्चुअल रिवॉर्ड आपके सोचे हुए रिवॉर्ड से ज़्यादा है या बराबर है तो आप सेटिस्फाई हैं, अगर आपका एक्चुअल रिवॉर्ड आपके सोचे हुए रिवॉर्ड से कम है तो आप डिससेटिस्फाई रहेंगे। तो ये था हमारा मॉडल, हमने पढ़ लिया डिटेल में। नेक्स्ट पार्ट में हम पढ़ने वाले हैं कि इस मॉडल की क्या इंपॉर्टेंस है और साथ ही साथ इसकी क्रिटिसिज्म भी करेंगे। क्रिटिसिज्म के बिना तो कोई थ्योरी कंप्लीट ही नहीं होती, तो देर किस बात की, उस पार्ट को भी हम जल्दी से ही लेकर आएंगे। वेट कीजिएगा आप तब तक, और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, कोई डाउट या सजेशन हो तो ज़रूर बताइएगा। Have a good day.